हेलो फ्रेंट्स येर इस योर फ्रेंड राहुल व्यास और वाचिंग टेक्नोबात आर्वी फ्रेंट्स आज हम करने जा रहे हैं कटिंग ग्रो इस चीको के ब्लांट की यहां पे आप देख सकरे हो यह जो टेहनी है यह थोड़ी से कमजोर हो गई है तो फ्रेंट्स हम क्या कर करने वाला है इसको यहां से कट लगाएंगे और इसी को इसी पॉट में हम ग्रो करने वाला है। अब और यहां पर यहां पर यह चीको कुक्राफ्ट किया हुआ है आप यहां पर देख सकते हैं यह उसी एक टेहनी जो की कमजूर हो चुकी थी तो मैंने क्या किया इसको 45 डिगरी एंगल पे प्रूण से कट कर लिया है और हम इसी को ग्रोग करने वाले हैं इसी प्लांट में या फिर पोकोपीट के अलग से चोटे से कंटेशनर में तो इसको ठेट करना पड़ेगा अर इस एको मैं ना इफ से थुटअ सा फुटिफाइब लगा हूंगा और साइड से इसका जो यह ब tow फिर की जो हाड ऐर है उसको चाहँ ऐवाट इसी में हम इसको लगाने वाल है तो यहां पर एक लीपता बूल बना लीजिए और इसको एपलाई कर दीजिए और इसको अच्छे से साइट से दबा लीजिए इसको स्प्रेयर से हम इसको स्प्रे कर देते हैं इस पूरे पोधे को ज्यादा नहीं पर एवरे जिसको साथ से आट दिन तक पानी नहीं चाहिए होगा क्योंकि अल्रेडी हम इतना पानी इसमें स्टोर कर देंगे इसको कोपीट में तो मेरे मुंता अभी कितना पानी इनाफ है और सिंप्ली हम इसको ऐसे ट्रांसपरेंट पनने से इसको रैप कर देंगे आपको ये वीडियो अच्छा लगा हूंगा तो इस वीडियो को होशके इतना फैर कीजिए और इसकी जानकाई हर एक यूजर को को मिलनी चाहिए इस वीडियो को लाइक कर दीजीगा और हमारे यूटीब चैनल टेक्नोपाथ हर्वी को सब्सक्राइब कर दीजीगा सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा लिजीगा जिससे आपको हमारे वीडियो की आने वाली नौटिफिकेशन आपके मोबाल में तुरंती मिलती रहे स्क्रीन में दिखाये गए हमारे चैनल के लोगों को क्लिक करके आप इजीली हमारे यूटीब चैनल टेक्नोपाथ हर्वी को सब्सक्राइब कर सकते है